नमस्कार दोस्तों, welcome to study IQ judiciary. दोस्तों, हम सब जानते हैं कि भारत में पिछले कुछ दशकों में ड्रग्स स्मगलिंग और ड्रग्स एडिक्शन ये दोनों ही हमारे लिए बहुत बड़ा सिरदर्द बन चुके हैं। खास करके हमारा यूथ इन दोनों ही समस्याओं का शिकार होते हैं। ऐसे में इस समस्या से निजात पाने के लिए भारत ऑलरेडी एक स्पेशल लॉ लेकर आ चुका है 1985 में, जिसका नाम है the Narcotic Drugs And Psychotropic Substances Act 1985। इस एक्ट को हम इन शॉर्ट एनडीपीएस एक्ट के नाम से भी जानते हैं। अक्सर आपने अखबारों में इसके बारे में पढ़ा या सुना होगा। एक और गौर करने वाली बात यह है दोस्तों कि चाहे भारत का आम हो या फिर ख़ास हो, सभी इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। एक तरफ हमें बॉलीवुड स्टार्स के जो बच्चे हैं वो इस प्रॉब्लम में लिप्त पाए जाते हैं, वो दिखाई देते हैं, और दूसरी तरफ पंजाब का आम नागरिक वो भी इस समस्या से जूझता हुआ दिखाई देता है। आज के अपने इस वीडियो सेशन में हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ये एनडीपीएस एक्ट इस पूरी समस्या से किस तरह से यहाँ पर छुटकारा पाने की कोशिश करता है, किस तरह से ये हमारी मदद कर सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अगर आपने अभी तक study IQ जुडिशरी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे कर लीजिए, क्योंकि ये एक डेडिकेटेड चैनल है उन सभी लोगों के लिए जो कि या तो जुडिशरी या फिर किसी अन्य लीगल एग्जामिनेशन जैसे कि क्लैट आदि की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही में अगर आप लीगल अवेयरनेस में विश्वास रखते हैं तो भी ये चैनल काफ़ी मदद करेगा, इसे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इस एक्ट की। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ये एक स्पेशल एक्ट है, यानी कि स्पेशल कानून है। अब सवाल उठता है कि स्पेशल लॉ आखिर कौन सा होता है, तो मैं आपको बता दूं कि ऐसे सभी लॉज जो कि एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर से डील करते हैं वो स्पेशल लॉज कहलाते हैं। जैसे कि एनडीपीएस एक्ट जो है वो ड्रग्स से डील करता है, Narcotic ड्रग्स से डील करता है, साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस से डील करता है, इसलिए हमने इसे स्पेशल लॉ बोला। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? The objective is to prohibit the usage, production, cultivation, possession and trafficking of any type of narcotic and psychotropic substances. तो अब देखिए बेसिकली एक बहुत ही बहुत ही बड़ा और होलिस्टिक ऑब्जेक्टिव इस एक्ट को दिया गया है, जहां पर ड्रग्स की प्रोडक्शन, ड्रग्स की यूजेज, स्मगलिंग वगैरह सब यहाँ पर प्रोहिबिट करने की कोशिश की गई है। अब अगर हम बात करें एप्लीकेशन ऑफ the act की, तो हमें देखने को मिलता है दोस्तों कि ये पूरे भारत में ये एक्ट लागू होता है। साथ ही में सभी नागरिक जो कि भारत के नागरिक हैं और जो बाहर जाते हैं उन पर भी ये कानून लागू होता है। साथ ही में ये कानून लागू होता है भारत में रजिस्टर्ड शिप्स और एयरक्राफ्ट्स के ऊपर भी, यानी कि अगर कोई भारत का रजिस्टर्ड शिप है जो कि विदेश में है या फिर फॉरेन वाटर्स में है या हाई सी में है तो उस पर भी ये जो कानून है लागू होगा। इसी तरह से अगर कोई नागरिक किसी और देश का नागरिक है और वो भारत में रजिस्टर्ड एयरक्राफ्ट में ड्रग्स लेकर जा रहा है जो कि इस कानून के तहत बैंड हैं तो वो भी इस कानून के तहत प्रोसिक्यूट किया जाएगा। तो ये देखिए एक बहुत ही वाइडर एप्लीकेशन इस कानून को दी गई है। चलिए अब हम बात करते हैं नारकोटिक ड्रग्स की। देखिए इस कानून के नाम में ही दो जो यहाँ पर जो सब्सटेंसेस दिए गए हैं, एक हो गया नारकोटिक ड्रग्स और दूसरा हो गया साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नारकोटिक ड्रग्स की। तो नारकोटिक ड्रग्स का क्या मतलब होता है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो इसकी डेफिनेशन है, सेक्शन टू में जो डेफिनेशन दी गई है उसका मतलब दिया गया है narcotic drugs means coca leaf, cannabis, opium, poppy straw and includes all the manufactured drugs. लेकिन अगर हम डिक्शनरी मीनिंग की तरफ जाते हैं तो इसका क्या मतलब निकलता है, चलिए देखते हैं। कहा गया कि narcotic drugs means a drug such as opium और morphine that is moderate, that in moderate doses dulls the senses or relieves the pain and includes profound sleep, but in excessive doses cause stupor, coma or convulsions. देखिए ऐसी सभी ड्रग्स जो कि अगर मॉडरेट फॉर्म में ली जाएं, यानी कि बहुत कम डोज में ली जाएं, तो आपको एक सेंसेस को आपको रिलीव करती हैं, आपकी जो पेन होती है, जो दर्द होती है उसे ख़त्म करती हैं और आपको नींद की तरफ ले जाते हैं। लेकिन जब आप उसे ज़्यादा डोजेज में ले जाएं तो आपके लिए वो घातक हो सकती हैं। इसमें दोनों प्लांट बेस्ड ड्रग्स भी इंक्लूडेड होते हैं और सिंथेटिक ड्रग्स भी इंक्लूडेड होते हैं। तो ओपियम आ गया जैसे कि प्लांट बेस्ड हो गया, हेरोइन हो गया। इसी तरह से अगर हम सिंथेटिक की बात करें तो कैनेबीज, कोकेन, कोको, कोका, ये सब इसमें आ जाते हैं। चलिए अब सब साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस की अगर हम बात करें तो सेक्शन टू में जो डेफिनेशन दी गई है उसके हिसाब से कहा गया एनी सब्सटेंस नेचुरल और सिंथेटिक और एनी नेचुरल मटेरियल और any salt, preparation of such substance और material includes in the list of psychotropic substances. यानी कि वो सभी सब्सटेंसेस जो कि इस शेड्यूल में, इस एक्ट के शेड्यूल में एज साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस दिए गए हैं, उन्हें आप साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस कहेंगे। खैर ये तो लीगल डेफिनेशन है। अगर हम डिक्शनरी मीनिंग की बात करें तो इसमें कहा गया कि वो सभी ड्रग्स या वो सभी सब्सटेंसेस जो कि हमारी ब्रेन एक्टिविटी को डिस्टर्ब करते हैं या हमारे बिहेवियर को चेंज करते हैं, हमारी अवेयरनेस को चेंज करते हैं, हमारी फीलिंग्स और हमारे बिहेवियर में बदलाव लेकर आते हैं, वो सभी क्या होंगे, साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस होंगे। आप हैरान होंगे कि इसमें कैफीन भी इंक्लूडेड है, अल्कोहल हो गया, निकोटिन हो गया, देन मैरिजुआना हो गया, ये सभी जो हैं ये सारे इस डेफिनेशन के तहत आ जाते हैं। चलिए अब Features ऑफ द एक्ट की अगर हम बात करें तो देखिए देर देर आर लगभग seven chapters in this act, तो लगभग सात चैप्टर हैं। चैप्टर वाइज अगर हम देखें तो सबसे पहले सेक्शन वन दिया गया है, सेक्शन वन टू सेक्शन थ्री जो है ये चैप्टर वन में आ जाते हैं, जिसमें हमें डेफिनेशंस देखने को मिलती हैं, काफ़ी ज़्यादा डेफिनेशंस इसमें दी गई हैं। और सेक्शन तीन जो है वो विशेष करके खास है, which provides power to the government, central government को खास करके ये विशेष पावर दी गई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इस एक्ट के शेड्यूल में लिस्ट में ऐड कर सकती है कौन सा बैंड ड्रग है, कौन सा बैंड ड्रग नहीं है। सो बेसिकली कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट इस लिस्ट से इंक्लूड करना चाहे या फिर इस लिस्ट से निकालना चाहे तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट को उसके लिए कोई फॉर्मल बिल या फिर अमेंडमेंट लेकर आने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही आसानी से इस एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन के तहत ही ऑफिशियल गैजेट में एक नोटिफिकेशन देकर उस लिस्ट में आप इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई नया ड्रग सेंट्रल गवर्नमेंट के सामने आता है जो कि लोगों ने मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दिया, फॉर एग्जांपल सिंथेटिक कोई ड्रग है जो कि लैब में मैन्युफैक्चर होना शुरू हो गया, तो सेंट्रल गवर्नमेंट को अब अलग से कोई कानून पास करने की ज़रूरत नहीं है उसे इस लिस्ट में लेकर आने के लिए। चलिए अब हम बात करते हैं चैप्टर टू की। तो चैप्टर टू में खास करके बताया गया है कि कौन सी कौन सी अथॉरिटीज़ अपॉइंट की जाएंगी इस एक्ट के तहत, कौन कौन ऑफिसर्स होंगे। तो उसमें बताया गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसे खास करके मेजर्स लेने के लिए कहा गया है to prevent the abuse and trafficking of the narcotic drugs, और उन्हें कहा गया है कि आप एक नारकोटिक कमिश्नर अपॉइंट करेंगे। साथ ही में एक एनडीपीएस कंसल्टेटिव कमेटी को भी अपॉइंट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को निर्देश दिया गया है। स्टेट गवर्नमेंट्स को भी रेलेवेंट ऑफिसर्स अपॉइंट करने के लिए इस एक्ट में कहा गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें चैप्टर टू ए जो कि अमेंडमेंट के तहत ऐड किया गया है, उसमें एक स्पेशल फंड बनाने की भी बात की गई है जिसका नाम होगा national fund for control of drug abuse. तो बेसिकली इसमें कहाँ से पैसा आएगा, तो इसमें ऐसा पैसा जो कि फाइन्स के थ्रू कलेक्ट होगा या फिर और पैसा जो कि इस एक्ट के तहत कलेक्ट किया जाएगा वो सारा पैसा इसमें ऐड होगा। चलिए अब अगर हम बात करें दोस्तों चैप्टर थ्री की, तो वो बात करता है it deals with the prohibition, control and regulation of narcotic and psychotropic substances. जैसे कि अगर हम बात करें सेक्शन एट ए की, eight A prohibits you know prohibition of certain activities relating to property derived from offences. So basically इसमें कहा गया है कि आप ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी का इस्तेमाल ना करें जो कि इस तरह के ऑफेंसेस से डिराइव की गई है, जैसे कि ड्रग ट्रैफिकिंग से कोई अगर प्रॉपर्टी, पहली बात तो उसे ड्रग ट्रैफिकिंग से कोई प्रॉपर्टी कमाने के लिए रोका जाता है। अगर ऐसी कोई प्रॉपर्टी कोई व्यक्ति कमा भी लेता है तो उसे कॉन्फिस्केट करने की पावर्स भी यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को दी जाती हैं। इसी तरह से अगर आप सेक्शन नाइन देखेंगे, the power of the central government to permit, control and regulate the drugs. देखिए ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सेक्शन है, इसके लिए आपको थोड़ा सा मैं और डिटेल में जानकारी देता हूँ। आप सब जानते हैं कि आपने सुना होगा बेसिकली कि भारत में तीन ऐसी स्टेट्स हैं जहाँ पर ओपियम की जो है खेती की जाती है, यानी कि अफीम की खेती लीगली की जाती है। अब ये जो परमिशन है ना दोस्तों, ये सेक्शन नाइन के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट देती है। सेक्शन नाइन वो सेक्शन है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावर करता है कि वो इस तरह की परमिशन दे सके। अब है क्या, देखिए एनडीपीएस एक्ट में यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि परमिट और रेगुलेट करने की यहाँ पे जो है पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को दी गई है। अब क्योंकि हमें ओपियम चाहिए होती है for medicinal and scientific purposes, तो इसलिए इसे ग्रो करना ज़रूरी है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, नोटिफाई करेगी ट्रैक्ट्स को जहाँ पर you know opium cultivation की जा सकती है। तो इसमें हर साल यहाँ पर लाइसेंस इशू किया जाता है और basically there are three states जहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने लाइसेंस इशू किए हैं, ट्रैक्ट्स को आइडेंटिफाई किया है, जो कि है मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। चलिए चैप्टर फोर की अगर हम बात करें, ये हमारा खास चैप्टर है जो कि ऑफेंसेस को डिफाइन करता है इस एक्ट के तहत और जो कि बताता है कि क्या-क्या पेनल्टीज रहने वाली हैं अगर कोई व्यक्ति इस एक्ट में दिए गए प्रावधानों को जो है तोड़ता हुआ पाया जाता है। देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर अगर हम बात करें दोस्तों तो ऑफेंसेस में क्या-क्या आ जाएगा, उसमें सभी कुछ यहाँ पर इंक्लूडेड है। Production, manufacture, possession, sale, purchase, transport और इंपोर्ट, इंटरस्टेट इंपोर्ट हो गया या एक्सपोर्ट हो गया, और use of narcotic drugs and psychotropic substances. So offences में ये हर तरह के सब्सटेंसेस में इंक्लूडेड है। अब इसमें होता क्या है, इसमें बेसिकली क्वांटिटीज़ डिफाइन की गई हैं। अभी थोड़े दिन पहले एक वायरल वीडियो भी हमने देखी थी, हाई कोर्ट एक जज थे हाई कोर्ट के, वो यहाँ पर पूछ रहे थे कि क्या ये एक कमर्शियल क्वांटिटी है या फिर नहीं है। तो बेसिकली यहाँ पर तीन तरह की क्वांटिटीज़ रहती हैं और उस क्वांटिटी के हिसाब से आपको सज़ा दी जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास हो सकता है किसी व्यक्ति के पास स्मॉल क्वांटिटी में कोई ड्रग हो, अगर ड्रग्स स्मॉल क्वांटिटी में पाया गया है तो rigorous imprisonment of up to one year दी जाएगी, साथ ही में दस हज़ार रुपये का फाइन यानी कि जुर्माना लगाया जाएगा। अगर क्वांटिटी जो है वो स्मॉल से ज़्यादा है लेकिन कमर्शियल क्वांटिटी से कम है तो ऐसे में रिग्रेस इम्प्रिजनमेंट दस साल तक की दी जा सकती है और फाइन जो है वो एक लाख रुपए तक का लगाया जा सकता है। कमर्शियल क्वांटिटी अगर है दोस्तों तो ऐसे में रिग्रेस इम्प्रिजनमेंट जो है वो दस से बीस साल तक की दी जा सकती है और एक से लेकर दो लाख रुपए जो है फाइन आप पे लगाया जाएगा। अब देखिए हैं कि ड्रग्स स्मॉल क्वांटिटी क्या है और उनकी कमर्शियल क्वांटिटी क्या होगी। देखिए अब एक चीज़ यहाँ पर जो समझने की है कि कई सारे जो ड्रग्स होते हैं उन्हें बनाना मुश्किल है और उनका असर काफ़ी ज़्यादा होता है। जैसे कि आप यहाँ पर ये सब जो ड्रग्स देख रहे हैं, अब इसमें एम्फेटामाइन जो है, अब इसकी जो स्मॉल क्वांटिटी है वो दो ग्राम ही रखी गई है और कमर्शियल क्वांटिटी पचास ग्राम है, यानी कि पचास ग्राम जो है वो कमर्शियल क्वांटिटी में आ गया। उसे आप सेल करने के लिए अगर आपके पास वो पाई जाती है तो ये ये माना जाएगा कि आप एक ड्रग स्मगलर हैं और आप उसे सेल करने के लिए ही लेकर आए हैं। एनी how, तो ये जो क्वांटिटी है ये आप स्मॉल क्वांटिटी है और ये जो है वो लार्ज क्वांटिटी है यानी कि कमर्शियल क्वांटिटी है, और इसके बीच की जो क्वांटिटी होगी उसके लिए भी हमने अभी सज़ा देखी।
तो ये पूरा चार्ट है, इसमें आप देख सकते हैं हेरोइन की अगर हम बात करें तो 5 grams is the small quantity and 250 grams is the commercial quantity. इसी तरह से अगर हम गांजा की बात करें तो 1 K G is the small quantity, 20 kilo जो है वो है कमर्शियल क्वांटिटी, इसके बीच का जो है वो अलग से क्वांटिटी हो गया। तो ये यहाँ पर पूरा चार्ट दिया जाता है जिसके तहत आपकी सज़ा भी डिफाइन की जाती है। चलिए नाउ चैप्टर 5 की बात करते हैं। चैप्टर 5 क्या कहता है? Lays down the procedure to be followed in cases under the act and steps to be taken by the concerned officers. तो बेसिकली देखिए दोस्तों, इसमें प्रोसीजर बताया गया है कि एक ऑफिसर को इशू वारंट अगर इशू करना हो सर्च एंड सीजर के लिए तो कब उसे परमिशन मिलती है, कब वो इशू कर सकता है, कौन ऑफिसर वो इशू कर सकता है। जैसे कि सेक्शन 41 की ही हम बात करें तो कहता है जी power to issue warrant and authorisation. तो इसमें मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट हो गया, या फिर मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास हो गया, या फिर magistrate of second class specially empowered by the state government हो गया। ये सभी जो हैं वारंट इशू कर सकते हैं for the arrest of any person whom he has reason to believe to have committed an offence punishable under this act. इसी तरह से सेक्शन 42 की अगर हम बात करें तो सेक्शन 42 पावर देता है of entry, search, seizure and arrest without warrant to a large number of officers. तो एक बहुत ही बड़ी क्लास ऑफ ऑफिसर्स है जिनको सेक्शन 42 में ये पावर मिल जाती है कि वो किसी के भी घर में सर्च कर सकते हैं, एंटर कर सकते हैं, सीजर कर सकते हैं, विदाउट वारंट जा सकते हैं। इसी तरह से सेक्शन 52 ए की बात करें तो किस तरह से ड्रग्स को जिनको जब्त किया जाता है उन्हें डिस्पोज ऑफ किस तरह से किया जाएगा उसके बारे में भी इसमें बात की गई है। अगर हम सेक्शन 52 ए की ही बात करें तो दो तीन दिन पहले आपने देखा भी होगा कि एक न्यूज़पेपर में इससे जुड़ा हुआ एक आर्टिकल भी आया हुआ था जहाँ पे गवर्नमेंट ने लगभग तीस हज़ार किलोग्राम जो है ड्रग्स को है उसे डिस्पोज ऑफ किया था। चलिए chapter five A forfeiture of illegally acquired property. देखिए अगर कोई व्यक्ति ड्रग्स के इस ट्रेड में जाकर कोई प्रॉपर्टी को एक्वायर करता है वो भी इलीगल है और उसके लिए भी यहाँ पर चैप्टर फाइव ए में विशेष प्रावधान दिए गए हैं। सबसे पहले तो प्रोहिबिट किया गया है कि आप ऐसी कोई प्रॉपर्टी को एक्वायर नहीं कर सकते और अपने पास रख नहीं सकते। दूसरा है कि इसमें प्रॉपर प्रोसीजर दिया गया है जिसके तहत आइडेंटिफाई किया जाएगा कि ये प्रॉपर्टी को किस तरह से एक्वायर किया गया, और अगर ये पाया जाता है कि ये प्रॉपर्टी को इलीगली एक्वायर किया गया है, इस एक्ट की कॉन्ट्रावेंशन में जाकर एक्वायर किया गया है, तो उसे फ्रीज करने का अधिकार यहाँ पर दिया गया है। चैप्टर सिक्स ए की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये मिसलेनियस चैप्टर है which talks about let's say section 69 की ही अगर हम बात करें तो ये कहता है कि अगर किसी ऑफिसर ने इस एक्ट के तहत गुड फेथ में ये विश्वास रखते हुए कि भाई वाकई में किसी ने कोई क्राइम किया है और कोई एक्शन लेता है, तो वो ऑफिसर के ऊपर कार्रवाई नहीं होगी अगर वो ऑफिसर गलत पाया जाता है। फॉर एग्जांपल, एक ऑफिसर को लगता है कि मिस्टर ए जो हैं वो इलीगली ड्रग्स को लेकर जा रहे हैं। मिस्टर ए के ऊपर शक होने के बिना पर ऑफिसर ने उन्हें चेक किया, लेकिन ये पाया गया कि मिस्टर ए के पास कोई ड्रग्स नहीं थे। ऐसे में सेक्शन 69 ए उस ऑफिसर को ये प्रोटेक्शन देता है कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी। सेक्शन 71 की अगर हम बात करें तो power of the government to establish certain centres for identification, treatment etcetera of addicts. तो बेसिकली जो नशे के आदी हो जाते हैं, जो एडिक्ट्स होते हैं, उनके लिए यहाँ पर आप स्पेशल ट्रीटमेंट सेंटर्स बनाने की पावर पाते हैं। इसी तरह से 73 जो है वो बार ऑफ ज्यूरिसडिक्शन, जो कि कहता है कि कोई भी सिविल कोर्ट जो है उनकी यहाँ पे ज्यूरिसडिक्शन लाई नहीं होगी। Shall not entertain any suit और proceeding against any decision made और order passed by any officer. So basically अगर इस एक्ट के तहत किसी ऑफिसर ने कोई डिसीजन दिया तो वो सिविल कोर्ट में उसकी कोई ज्यूरिसडिक्शन नहीं होगी। तो ये कुछ प्रावधान हमने देखे दोस्तों इस एनडीपीएस एक्ट के। आई होप कि आपको ये कानून जो है समझ आया होगा एंड आपके लिए इस कानून को समझना ईजी हो गया होगा। इसी तरह की जानकारी को हासिल करने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए study I Q judiciary को। अगले वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead. Thank you.